नमस्कार दोस्तों, मैं Durgeshwar Kaiwart आपका स्वागत करता हूं हमारे अपने YouTube channel में। हम पढ़ रहे हैं दर्शन शास्त्र। दर्शन शास्त्र में आज हम जानेंगे धर्म एवं दर्शन। धर्म और दर्शन में समानताएं क्या हैं, धर्म और दर्शन में भिन्नताएं क्या हैं, क्या एक दूसरे के पूरक है धर्म और दर्शन, इन सब के बारे में आज जानेंगे। क्वेश्चन ही ऐसे ही आएंगे कि धर्म और दर्शन में समानता क्या है, धर्म और दर्शन में असमानताएं क्या हैं, और धर्म और दर्शन क्या एक दूसरे के पूरक हैं। तो इस टाइप के क्वेश्चन आएंगे, 30 से 60 शब्द में आते हैं क्वेश्चन। तो चलिए देखते हैं धर्म और दर्शन में समानताएं। तो पहला समानता क्या है कि धर्म और दर्शन दोनों का संबंध विश्व के कुछ आधारभूत प्रश्नों से है। ठीक है, विश्व के आधारभूत प्रश्नों की खोज करता है दोनों। ठीक है, दूसरा कि दोनों का जो लक्ष्य है परमार्थ सत्ता की खोज करना है। दोनों भौतिक मूल्यों से असंतुष्ट रहते हैं, परमार्थ सत्ता अर्थात ईश्वर, इन सब की खोज करना ही क्या है, दोनों का लक्ष्य है। नेक्स्ट है कि दर्शन धर्म की समीक्षात्मक विवेचना करता है। धर्म की समीक्षात्मक विवेचना करता है, अर्थात दर्शन जो है धर्म को अंधविश्वास, रूढ़िवादिता, इन सब से मुक्त करता है। ठीक है, तो दर्शन धर्म की तटस्थ होकर समीक्षात्मक विवेचना करता है। नेक्स्ट है दर्शन धर्म का सैद्धांतिक आधार है। सैद्धांतिक आधार मतलब धर्म की दार्शनिक भूमि को सबलता प्रदान करता है आपका दर्शन जो है। ठीक है ना। नेक्स्ट है कि धर्म दर्शन का व्यवहारिक रूप है। ठीक है, दर्शन क्या है, सैद्धांतिक रूप है, जबकि धर्म क्या है, व्यवहारिक रूप है दर्शन का। क्लियर है, व्यवहार में हम जो देखते हैं वही सैद्धांतिक रूप क्या है, वही दर्शन है उसका। ठीक है, तो धर्म और दर्शन जो है ना एक दूसरे के पूरक हैं। कैसे पूरक हैं? यदि दर्शन का अभाव हो तो धर्म जो है रूढ़िवादी और अंधविश्वास से क्या हो जाएगा, युक्त हो जाएगा। धर्म में रूढ़िवादिता हो जाएगा, अंधविश्वास हो जाएगा। और यदि धर्म का अभाव हो तो दर्शन क्या हो जाएगा, सामग्री विहीन हो जाएगा। ठीक है, यानी धर्म और दर्शन एक दूसरे के क्या हैं, पूरक हैं। दर्शन के अभाव में धर्म रूढ़िवादी और अंधविश्वास से युक्त हो सकता है, जबकि धर्म के अभाव में दर्शन सामग्री विहीन होने लगता है। क्योंकि दर्शन के लिए जो है धर्म जो है ना एक सामग्री के समान है। ठीक है, सामग्री समझकर उसका अध्ययन करता है, वहीं से विषय वस्तु को लेता है, उसके बेस पर जो है दर्शन फिर बनता है। ठीक, तो ये समानताएं हैं, एक दूसरे के क्या हैं, पूरक हैं, बिल्कुल पूरक हैं।
ठीक, तो ये हैं समानताएं। अब देखिए कि दोनों में असमानताएं क्या है दर्शन और धर्म में। तो असमानताएं देख लीजिए, पॉइंट पॉइंट में है कि उद्देश्य, दोनों का उद्देश्य देख लेते हैं। दर्शन का उद्देश्य है विज्ञान की भांति जो है ज्ञान प्राप्त करना। ठीक है, दर्शन का उद्देश्य क्या है? ज्ञान की प्राप्ति करना, जबकि धर्म का उद्देश्य है आध्यात्मिक मूल्यों को प्राप्त करना। जो आध्यात्मिक मूल्य है उसकी प्राप्ति करना धर्म का उद्देश्य है, जबकि दर्शन का उद्देश्य है ज्ञान की प्राप्ति करना। दूसरा पॉइंट है दृष्टिकोण, देख लीजिए दोनों का। दोनों का जो दृष्टिकोण है वह भिन्न है। पहला है दर्शन। दर्शन जो है ज्ञानात्मक और बौद्धिक पक्षों पर जो है ये ध्यान देता है, जबकि धर्म जो है भावनात्मक अर्थात श्रद्धा, भक्ति, इन सब पर जो है ध्यान देता है। अब देखिए कि विधि, तीसरा पॉइंट है विधि, कि दर्शन में तार्किक विधि का उपयोग किया जाता है। दर्शन क्या है? विचारात्मक है, तार्किक विधि का प्रयोग किया जाता है। इसके विपरीत धर्म में भावात्मक विधि का प्रयोग किया जाता है। इसमें श्रद्धा, भक्ति, विश्वास, धर्म ग्रंथ पर आश्रित होना पड़ता है इसको, अतः क्या है? भावात्मक है। ठीक है, दर्शन केवल बौद्धिकता की तृप्ति करता है, जबकि धर्म क्या करता है? मानव जीवन और चेतना के भावात्मक क्रियात्मक पहलू की तृप्ति करता है। ठीक, चौथा है क्षेत्र, देख लीजिए कि क्षेत्र जो है व्यापक है, दर्शन का क्षेत्र व्यापक है, जीवन और संपूर्ण जगत इसके अंतर्गत समाहित होता है, इसका अध्ययन किया जाता है। जबकि धर्म का क्षेत्र जो है सीमित है, इसके अंतर्गत किसी एक धर्म का जो है इसमें अध्ययन किया जाता है, या फिर किसी विशेष धर्म का ही इसमें एक सीमित रहता है, सीमित क्षेत्र रहता है। जबकि दर्शन का जो क्षेत्र है बहुत व्यापक रहता है, संपूर्ण जगत जीवन का इसमें क्या रहता है? अध्ययन रहता है। नेक्स्ट है उत्पत्ति। उत्पत्ति देखिए, दर्शन की उत्पत्ति जो है ना जिज्ञासा और बुद्धि की मांग से हुई है इसकी उत्पत्ति। ठीक है, जबकि धर्म की उत्पत्ति जो है आध्यात्मिक भूख, भावनात्मक जो क्रिया है, श्रद्धा भक्ति भाव, ठीक है, ये संसार दुखमय है, अर्थात दुख का जो है निवारण, इन सब के लिए जो है ये जो धर्म है इसकी उत्पत्ति हुई है। जबकि दर्शन की उत्पत्ति जो है जिज्ञासा, बुद्धि की मांग, जानने की जो जिज्ञासा है उसकी शांति के लिए जो है दर्शन का उत्पत्ति हुई है। नेक्स्ट है विषय देख लीजिए या फिर लक्ष्य देख लीजिए कि दर्शन का जो विषय लक्ष्य है सत्य की गवेषणा करना ही उसका लक्ष्य है, सत्य की खोज हो गया वह लक्ष्य प्राप्ति हो गया। जबकि धर्म का जो लक्ष्य है ना वह है मोक्ष की प्राप्ति करना, प्रत्येक मनुष्य जो है मोक्ष को प्राप्त करना चाहता है, ये इसका लक्ष्य है। नेक्स्ट पॉइंट है कि दर्शन जो है निष्पक्ष एवं तटस्थ अध्ययन पर बल देता है। ठीक है, दर्शन किस पर बल देता है? निष्पक्ष और तटस्थ होकर जो है अध्ययन पर बल देता है, जबकि धर्म जो है पक्षपातपूर्ण है कि अपने धर्म को जो है वह विशेष महत्व प्रदान करता है। तो यह पक्षपातपूर्व है धर्म जो है। अब देख लीजिए आठवां क्रिया, क्रिया देख लीजिए कि जो दर्शन है वह विचार तक सीमित है, आलोचना, विवेचना, विश्लेषण इसमें सम्मिलित होता है, यानी वैचारिक क्रिया तक सीमित है दर्शन जो है। जबकि धर्म जो है ईश्वर चिंतन, प्रार्थना, पूजा पाठ, स्तुति, ये सब क्रियाएं होती हैं इसमें, ठीक है। ईश्वर का चिंतन करना, प्रार्थना करना, पूजा करना, पूजा पाठ, स्तुति करना, भजन करना, ये सब जो है ना, ये सब क्रियाएं धर्म में होती है। और दर्शन में क्या होती है? विचार तक सीमित होती है। आलोचना, विवेचना करेंगे, आलोचना करेंगे, विवेचना करेंगे, विश्लेषण करेंगे, ये सब क्रियाएं जो है दर्शन में होती हैं। तो ये सब असमानताएं हैं दोनों में। तो ये है आपका धर्म और दर्शन की समानताएं और असमानताएं। आई होप आपको समझ में आ गया होगा दोनों में समानताएं क्या है, असमानताएं क्या हैं। देखिए ये तीस तीस शब्द में आया हुआ क्वेश्चन है, ये 2014 में आया था तीस शब्द में कि धर्म और दर्शन में असमानताएं क्या हैं। 2015 में 30 शब्द में आया था क्या धर्म और दर्शन एक दूसरे के पूरक हैं? तो बिल्कुल पूरक हैं, क्योंकि दर्शन के अभाव में धर्म रूढ़िवादिता और अंधविश्वास युक्त हो सकता है, जबकि धर्म के अभाव में दर्शन एक सामग्री विहीन है। ठीक है, और क्या क्वेश्चन आया था इससे रिलेटेड? टॉपिक है dharm darshan का स्वरूप समझाइए। तीस शब्द या साठ शब्द में यह क्वेश्चन आ सकता है। ठीक है, देखिए dharm darshan दर्शन की एक शाखा है जिसमें धर्म से संबंधित मूलभूत प्रश्नों का दार्शनिक विश्लेषण किया जाता है। मूलभूत प्रश्न क्या है? मूलभूत प्रश्न वही है, ईश्वर क्या है, आत्मा क्या है, जगत क्या है, ठीक, और धर्म का मानव से क्या संबंध है, धर्म का उसमें जो धार्मिक कर्मकांड होते हैं उसका जो है विश्लेषण किया जाता है। ठीक, तो धर्म से संबंधित जो मूलभूत प्रश्नों का दार्शनिक विश्लेषण किया जाएगा। और दार्शनिक विश्लेषण कैसे किया जाएगा? तो दार्शनिक प्रविधि के उपयोग के द्वारा। इसमें तटस्थता का भाव रहता है, स्पष्टता रहता है, सुसंगति रहता है, प्रमाण, ये सब नियम हैं। तटस्थता, स्पष्टता, सुसंगति, प्रमाण, नियम, ये सब जो विधियां हैं दार्शनिक विधि, इसके प्रयोग करके धर्म का विश्लेषण किया जाता है धर्म दर्शन के अंतर्गत। ठीक है, और क्या क्या लिख सकते हैं इसमें? तो इसमें लिख सकते हैं कि धर्म दर्शन के अंतर्गत धर्म के दार्शनिक और अनुष्ठानिक भागों की व्याख्या की जाती है, तर्कपूर्ण व्याख्या की जाती है। और क्या पॉइंट बन सकता है कि धार्मिक मान्यताओं का विश्लेषण किया जाता है। धर्म की नैतिक मान्यता, आदर्शवाद, इनका तार्किक विश्लेषण किया जाता है। धर्म के दार्शनिक व अनुष्ठानिक पद्धति की तुलना की जाती है। धर्म का कला, मानव शास्त्र, नीति शास्त्र से संबंध का अध्ययन किया जाता है। ठीक है, जो धर्म है उसका ऐतिहासिक विकास का अध्ययन किया जाता है। धर्म का व्यक्ति के साथ संबंध या समाज के साथ संबंध, इसका अध्ययन किया जाता है। जो धर्म के अनुष्ठानिक भाग हैं, ठीक है, जैसे पूजा पद्धति, आचार संहिता, मान्यताएं आदि होती हैं, उनका तार्किक आधार पर जो है समीक्षा तथा उपयोगिता प्रस्तुत की जाती है। ठीक, अब धर्म दर्शन जो है विभिन्न धर्मों के बीच सामान्य धार्मिक सिद्धांत स्थापना, समान धार्मिक जो सिद्धांत हैं वह स्थापित करने का प्रयास करता है। ठीक है, जो धर्म के जो दार्शनिक भाग के अंतर्गत धर्म विशेष के मूल तत्व, मूल उसके जो उद्देश्य हैं, परम सत्ता की जो परिकल्पना होती है, उसका इसमें क्या है अध्ययन किया जाता है। ठीक है, उसके अस्तित्व की दार्शनिक विवेचना की जाती है कि कोई परम सत्ता है, ईश्वर है कि नहीं है, कि उसका प्रमाण क्या है, वह सगुण है कि निर्गुण है। ठीक है, इन सब के बारे में इसमें दार्शनिक विधि से विश्लेषण किया जाता है। क्लियर है? तो आपको धर्म दर्शन का स्वरूप भी समझ में आ गया होगा कि धर्म का ये इसमें क्या होता है, दार्शनिक विधि से विश्लेषण किया जाता है। ये है धर्म दर्शन का स्वरूप। तीस शब्द या साठ शब्द में इससे रिलेटेड क्वेश्चन आ सकते हैं। आई होप आपको समझ में आया होगा कि धर्म दर्शन का स्वरूप क्या है। तो हमारे इस परिवार का हिस्सा बनने के लिए वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कर लीजिए। और कोई भी डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिए। Thank you very much, thanks for listening. धन्यवाद।